anm के 12,746 पदों पर होगी भर्ती। पीईटी पास कैंडिडेट इसमें ही ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको up anm भर्ती 2023 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट देने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि यूपी anm 12,746 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी और इस भर्ती में कौन-कौन अभ्यर्थी आवेदन कर सकता है और इसमें परीक्षा का माध्यम क्या होगा, माइनस मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि इस लेटेस्ट अपडेट को सबको मिल सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यूपी में anm के लगभग 12,746 पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जल्द आयोग की ओर से शुरू की जाएगी, लेकिन इस भर्ती के लिए वही कैंडिडेट इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकता है जो यूपी में पीईटी परीक्षा उत्तीर्ण की हो। इस भर्ती के लिए पीईटी पास अभ्यर्थी ही इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। योगी सरकार स्वास्थ्य विभाग को मजबूत करने का निरंतर प्रयास कर रही है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग में anm के जितने भी खाली पड़े पद हैं उनको जल्द से जल्द भरने का आदेश भी दे दिया गया है और यूपी में anm के लगभग 12,746 पद अब भी खाली हैं। मतलब दोस्तों, यूपी में अभी भी 12,746 पद खाली पड़े हैं, जिनको जल्द से जल्द भरने के लिए शासन की ओर से आदेश जारी हो चुका है। लेकिन इस भर्ती के लिए वही कैंडिडेट इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने यूपी पीईटी परीक्षा पास की हो। जो कैंडिडेट यूपी पीईटी परीक्षा पास नहीं कर नहीं किए होंगे उस वे अभ्यर्थी इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। आयोग की उप सचिव प्रियंका सिंह का कहना है कि भर्ती से संबंधित पाठ्यक्रम और परीक्षा को शासन की ओर से जल्द मंजूरी मिल जाएगी और विज्ञापन भी जल्द निकाल दिया जाएगा। आइए अब बात करते हैं यूपी anm 12,746 पदों के लिए कौन-कौन अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकता है और कौन अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करें इसमें ऑनलाइन आवेदन के लिए, तो इसमें ऑनलाइन आवेदन करने वाले कैंडिडेट को 12वीं पास होना अनिवार्य होगा। उसके बाद समकक्ष या उस परीक्षा कोई उत्तीर्ण की हो या इसके अलावा 1.5 वर्ष या 2 वर्ष का anm कोर्स भी पास किया हो। मतलब इसमें 12वीं पास और anm वाले अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे और उसके साथ UP nurses and midwives counselling में रजिस्टर्ड होना अनिवार्य होगा, तभी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आइए बात करते हैं इसमें कौन से अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। जो अभ्यर्थी यूपी में पीईटी परीक्षा पास न की होंगे वो अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। आइए अब बात करते हैं यूपी में anm के 12,746 भर्ती के लिए माइनस मार्किंग होगी या नहीं। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि up anm भर्ती 2023 के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उस नोटिफिकेशन के अनुसार up anm 12,746 भर्ती के लिए माइनस मार्किंग रहेगी। anm के लिए 100 प्रश्नों की परीक्षा होगी। मतलब दोस्तों जितने भी कैंडिडेट इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे उनको एक परीक्षा देना होगा। यह परीक्षा बहुविकल्पी आधार पर होगी और इसमें 100 प्रश्न आएंगे। सभी जो प्रश्न होंगे वो एक नंबर के निर्धारित किए जाएंगे। मतलब 100 अंकों की इसमें परीक्षा होगी और हर गलत जवाब पर एक चौथाई अंक काट लिया जाएगा। मतलब दोस्तों up anm 12,746 भर्ती के लिए माइनस मार्किंग रहेगी और हर गलत जवाब पर आपको एक चौथाई अंक काट लिया जाएगा। आइए अब बात करते हैं up anm 12,746 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि up anm भर्ती 2023 के नए वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा वो लगभग नवंबर माह में जारी किया जाएगा। आयोग नवंबर माह में up anm 12,746 भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया प्रस्तुत करेगा। सभी अभ्यर्थी को एक महीने का ऑनलाइन आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। उसके बाद 5 से 6 दिन का तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में सुधार करने का भी मौका दिया जाएगा। तो दोस्तों up anm 12,746 पदों के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा वो नवंबर माह में जारी किया जाएगा और इसका जो एग्ज़ाम की डेट क्या घोषणा की जाएगी वो लगभग अप्रैल से लेकर जून माह में घोषित किया जाएगा। अर्थात up anm 12,746 पदों के लिए जो एग्जाम की तारीखों का निर्धारण होगा वो अप्रैल से लेकर जून माह में होगा। इसी माह में सभी अभ्यर्थियों को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और परीक्षा देना होगा। और up anm 12,746 पदों के लिए एक संभावित जो ज्वाइनिंग डेट होगी वो लगभग अगस्त से लेकर सितंबर माह में हो जाएगी। मतलब दोस्तों इस भर्ती को जो पूरा किया जाएगा वो लगभग 8 से 9 माह, माह के अंदर ही इस भर्ती को पूरा कर लिया जाएगा।
तो दोस्तों, up Anm 2023 में अगर आप भी ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको पीईटी परीक्षा पास करना अनिवार्य होगा। अगर आप यूपी में anm के जितने भी खाली पड़े पद हैं उन पर जब विज्ञापन निकाला जाएगा तो विज्ञापन पीईटी परीक्षा के ही आधार पर निकाला जाएगा। जो भी कैंडिडेट यूपी में anm के भर्ती में ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, सबसे पहले उन ऐसे अभ्यर्थी को पीईटी परीक्षा उत्तीर्ण करना होगा, तभी वे अभ्यर्थी इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। जो अभ्यर्थी यूपी पीईटी परीक्षा उत्तीर्ण नहीं किए होंगे वो इसमें ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यूपी में स्वास्थ्य विभाग को लगातार मजबूत करने का प्रयास किया जा रहा है। ऐसे में अभी यूपी में 9212 वैकेंसी को भी पूरा किया गया है। अब फिर सरकार की ओर से यूपी में 12,746 पदों को भरने के लिए प्रस्ताव मंजूर किया गया है। ऐसे में एक उम्मीद यही दिख रही है कि यूपी में अब स्वास्थ्य विभाग को जल्द से जल्द जितने भी खाली पड़े पद हैं उनका सबसे पहले जिले वाइज डाटा निकाला जाएगा और डाटा निकालने के बाद आयोग को भेजा जाएगा। आयोग उस पर विस्तार से निर्धारण करेगा कि कब इसका वैकेंसी का विज्ञापन निकाला जाएगा और कब इसमें ज्वाइनिंग होगी। तो दोस्तों, ये थी महत्वपूर्ण जानकारी यूपीएनएम नौ बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए। तो दोस्तों, इसमें आप जल्द से जल्द आप अपनी तैयारी करके यूपी में बारह हज़ार सात सौ छियालीस पदों के लिए अपनी ज्वाइनिंग पा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट सबको मिल सके।